Be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? Do you hear me? Do you feel me? Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright.
अब देखो, पहले बात करेंगे जॉन विक के स्पिन ऑफ के बारे में, जिसके लीड में हमें देखने को मिलने वाली है एना दी आर्मस। और हाल ही में मैंने आपको इसके बारे में ये भी इन्फॉर्म किया था कि जल्दी इस मूवी का प्रोडक्शन वर्क भी शुरू हो जाएगा। बट रिसेंटली इसके बारे में ऐसी न्यूज भी निकल के आई है कि हमें इस मूवी के अंदर जॉन विक भी देखने को मिलेंगे। हालांकि अभी तक इसकी ऑफिशियल डेट को कंफर्म नहीं किया गया है, पर फिर भी ये मूवी हमें 2023 की एंड में बड़े आराम से देखने को मिल जाएगी। एंड मूवी का नाम होगा बैलेरीना। अब अगर बात करें अवतार मूवी के सीक्वल के बारे में, यानी कि Avatar the way of water, तो भले ही ऑडियंस इस मूवी के लिए बहुत बेसब्री से वेट कर रही है, पर फिर भी इसके बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शंस वो नहीं कहते हैं जो कि इसके मेकर सुनना चाहते हैं। और वैसे भी ब्लैक एडम की परफॉर्मेंस के बाद तो बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शंस पर भरोसा बनता भी है। एंड इसीलिए जेम्स कैमरन ने यह भी कंफर्म कर दिया है कि अगर अवतार मूवी का पार्ट टू फ्लॉप जाता है या फिर बिलो एवरेज परफॉर्म करता है तो इस मूवी के पार्ट फोर एंड पार्ट फाइव को भी कैंसिल कर दिया जाएगा। हालांकि पार्ट थ्री आएगा ही क्योंकि वो तो बन चुका है, यानी कि उसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि इससे पहले उन्होंने अवतार के पार्ट टू को कुछ और तरीके से लिखा था, जिसमें कि हमें जीरो ग्रेविटी वाले एक्शन सीन्स के साथ साथ काफी अमेजिंग स्टफ भी देखने को मिलते अगर वो बनता, और शायद मूवी का नाम होता अवतार दी हाई ग्राउंड। और करीबन 130 पेज लिखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि इसकी स्टोरी वाकई बहुत बढ़िया है, पर फिर भी इसकी स्टोरी में अवतार के सीक्वल के कुछ क्रूशियल एलिमेंट मिसिंग थे जो कि अवतार के वर्ल्ड को बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं कर रहा था, तो इसीलिए मैंने इसे बड़े प्यार से खड्डे में डाल दिया और तब जाकर मैंने लिखा Avatar the way of water. बाकी आप में से किसी ऐसा लगता है कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एवरेज परफॉर्म करने वाली है, तो नीचे हैशटैग येस या फिर नो कमेंट करके अपना ओपिनियन देना मत भूलना। अब अगर बात करें Black Panther Wakanda Forever के बारे में, तो करीबन 70 रिव्यूज पर इस मूवी को 93% की रेटिंग मिल चुकी है रॉटन टोमेटोज पर। वहीं अगर बात करें इसके अर्ली रिव्यूज के बारे में, जिसके according this movie is a hail tribute to Chadwick Boseman. साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि इस मूवी की कास्टिंग, एक्शन, डायरेक्शन सब कुछ बहुत बढ़िया है, यानी कि शॉर्ट में ये मूवी ब्लैक पैंथर के पार्ट वन का सबसे अच्छा सीक्वल है। और बाकी चीजें मूवी की आने के बाद ही मालूम पड़ेगी, पर तब तक के लिए please comment Chadwick Boseman with red heart, क्योंकि इनके लिए तो बनता है। अब देखो, अगर बात करें हेनरी कैविल के सुपरमैन के बारे में, तो रिसेंटली इसको लेकर ऐसे रूमर निकल के आ रही हैं कि फ्यूचर में हमें जो इसका पार्ट टू देखने को मिलेगा, यानी कि Man Of Steel 2, तो वो इसकी पार्ट वन का प्रॉपर सीक्वल ना होकर सिर्फ एक रिबूट होगा। साथ ही इसके बारे में यह भी कहा जा रहा है कि हमें इस मूवी के अंदर सुपरमैन का एक न्यू ओरिजिन देखने को मिलेगा, जो कि जैक की मैन ऑफ स्टील से काफी अलग होगा। हालांकि अभी ये बात ऑफिशियली कंफर्म नहीं है, सिर्फ एक रूमर है, पर फिर भी अगर ऐसा होता है तो ये इस रोल के लिए काफी बड़ा चेंज होगा, जिसके बारे में आपके विचार क्या है तो नीचे कमेंट करना मत भूलना। बाकी आगे इसके बारे में जो भी अपडेट निकल के आएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा।